नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रोहित। इस वीडियो में आपके साथ 8th class की Science डिस्कस करूंगा। पहले मैंने इस चैप्टर पर दो वीडियो बनाई हुई हैं, यदि आपने नहीं देखी तो वो देख लीजिए। ये तीसरा पार्ट है। पहले मैं आप, आपके साथ डिस्कस ये कर लिया हुआ है, लेकिन एक रिव्यू कर लेते हैं ताकि आपका ये दोहराया जा सके। microorganism और माइक्रोब सूक्ष्म जीव होते हैं और चार प्रकार से मुख्यतः पाए जाते हैं: bacteria, fungi, protozoa, algae. Virus भी एक माइक्रोस्कोपिक होता है, लेकिन ये हमारे शरीर के अंदर पाया जाता है, बल्कि ये अंदर भी पाए जा सकते हैं और बाहर भी। बैक्टीरिया, फंगी, प्रोटोजोआ, एल्गी ये अंदर भी पाए जा सकते हैं हमारे शरीर के और बाहर भी। वायरस लेकिन जो है हमारे शरीर के अंदर ही पाया जाता है, सेल्स में। ये कुछ माइक्रो बैक्टीरिया और उसके उदाहरण हैं। यहाँ पे सॉइल फर्टिलिटी क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा कि कोई एनिमल डेड कर जाता है तो कुछ दिन के बाद वो वहाँ से डिकम्पोज हो जाता है, वहाँ पे दिखाई नहीं देता। वो किसकी वजह से होता है? वो microorganism उसको डिकम्पोज कर देते हैं। इसी तरह जो हमारा वेजिटेबल पील्स रहते हैं, एनिमल डंग वगैरह रहता है, ये अगर मिट्टी में डाल दिया जाता है तो microorganism की सहायता से डिकम्पोज हो जाता है और यही जो डिकम्पोज हो जाता है ये हमारी सॉइल फर्टिलिटी को इंक्रीज़ करता है। तो हमारी जो है मिट्टी उपजाऊ हो जाती है इसी की वजह से। फर्मेंटेशन क्या होता है? जो गन्ने का रस रहता है उसको जो है अल्कोहल या शराब में बदलने को फर्मेंटेशन कहते हैं। एंटीबायोटिक्स क्या होता है? जो हम लोग मेडिसिन खाते हैं बैक्टीरिया को मारने के लिए, जो हमें डॉक्टर देता है, टैप्स, कैप्सूल और टैबलेट और इंजेक्शन, ये हमारा जो रहती हैं वो एंटीबायोटिक रहती हैं। आगे वैक्सीन है। वैक्सीन, वैक्सीन जो है वो मुख्यतः जो है वायरस के लिए यूज़ की जाती है। एंटी जो टैबलेट और ये सब रहती हैं ये तो एंटीबायोटिक रहती हैं, ये वायरस के लिए यूज़ होती हैं, लेकिन जो वैक्सीन यूज़ होती है वो मुख्यतः वायरस के लिए होती है यूज़। एंटीबॉडीज़ क्या होती है? एंटीबॉडीज़ होती हैं कि जैसे एक, एक हिसाब से सैनिक मान लीजिए हमारे शरीर का, जैसे कोई हमारे शरीर में कोई microorganism एंटर होता है तो ये सैनिक उनसे लड़ते हैं, एंटीबॉडीज़ बन जाती हैं, उन्हीं को एंटीबॉडीज़ हम लोग कहते हैं। बीमारी से लड़ने के खिलाफ जो हमारे शरीर में ग्रोथ होती है उसको एंटीबॉडीज़ कहते हैं।
कुछ हमारे लिए हार्मफुल microorganism रहते हैं, उनको हम लोग पैथोजन कहते हैं। कैरियर्स क्या होते हैं कि जो डिसीज़ को, बीमारी को मतलब ट्रांसफ़र करें एक जगह से दूसरी जगह। जैसे हाउस फ्लाई रहती है, वो डंग, काउ डंग वगैरह बैठकर हमारे घर घर तक आ जाती है। उसके बाद वहाँ वहाँ से बीमारी लेके हमारे खाने पर बैठती है, तो इस तरह हमें भी वो बीमारी हो जाती है। तो इसको क्या कहेंगे, जो मक्खी रहती है इसको कैरियर्स हम लोग कह सकते हैं। कम्युनिकेबल डिसीज़ वो होती है जो एक हेल्थी पर्सन को इन्फेक्टेड पर्सन से हो जाए। माध्यम क्या रहेगा, एयर, वाटर, फूड और फिजिकल कॉन्टैक्ट। जैसे एक तरफ स्वस्थ व्यक्ति है, दूसरी तरफ बीमार। बीमार व्यक्ति के संपर्क में यदि स्वस्थ व्यक्ति आएगा, एयर, वाटर और फूड जो है इस्तेमाल करेगा उसके साथ, तो वो भी बीमार हो जाएगा। इसी को कम्युनिकेबल डिसीज़ कहते हैं। इसमें जो इन खांसी, जुकाम या मुख्यतः है, ये कुछ बीमारियाँ और कैसे होती थी हमने डिस्कस कर लिया हुआ है। हम लोग यहाँ पे थे, रॉबर्ट कोच ने बैक्टीरियम की खोज की थी, एंथ्रैक्स डिसीज़, एंथ्रैक्स डिसीज़ की खोज की थी। अब यहाँ पे हमने देखा था कि ये हमारे लिए एंथ्रैक्स डिसीज़ जो है ह्यूमन और कैटल दोनों के लिए नुकसानदायक हैं। Foot and mouth disease cattle is caused by virus. मुंह और पैर की जो बीमारी है वो कैटल में वायरस की वजह से होती हैं। Disease causing microorganism in plant, ये जो microorganism प्लांट में भी काफ़ी रोग पैदा करते हैं, उन्हीं के बारे में दिया गया है। जैसे कि राइस में, पोटैटो में, शुगर केन में, उनमें भी आपने देखा होगा बीमारी लग जाती है तो फसल जो है ख़राब हो जाती है। अब यही इसमें कॉमन, कुछ कॉमन जो हैं इसको आप याद कर लीजिएगा। सिट्रस कैंकर ये बीमारी का नाम है, बैक्टीरिया की बैक्टीरिया से, और मोड ऑफ ट्रांसमिशन जो रहता है वो एयर रहता है। और रस्ट ऑफ वीट ये मतलब गेहूं में लगेगी और फंगी की वजह से होती है, एयर और सीड दोनों में हो सकती है। येलो वेन मोसाइक भिंडी का यह रोग है, वायरस की वजह से होता है और इंसेक्ट मतलब इसको फैलाने में सहायता करते हैं, ये इम्पोर्टेंट है। आगे है फूड पॉइजनिंग क्या होता है। जैसे कि आपने देखा होगा कि खाने को अगर बना के एक दिन रखा बना बनने के बाद एक दिन अगर रख रख दिया जाए तो उसमें से दुर्गंध आने लगती है, स्मेल आने लगती है, वो हम लोग कहते हैं कि खाना ख़राब हो गया है। उसी को उसी को अगर हम लोग खा लें तो उसी की वजह से फूड पॉइजनिंग हो जाती है। यही इसमें बताया गया है कि इनकी सहेली घर आई, उनको खाना खिला दिया गया तो उसको उल्टी होने लगी, वॉमिटिंग होने लगी, तो उसी की वजह से किस वजह से वो उसको उल्टी होने लगी थी? क्योंकि उन्होंने ख़राब खाना उसको खिला दिया था, एक दिन का रखा हुआ। उसी को कहते हैं स्पॉइल फूड स्पॉइल्ड, यानी कि ख़राब भोजन। ये microorganism ही हमारा खाना खाने को ख़राब कर देते हैं और टॉक्सिक सब्सटेंस जो है छोड़ते हैं। अब आपको ये पता लग गया होगा कि फूड पॉइजनिंग क्या होती है, कि जैसे कि खाना आपने बनाया एक दिन उसको वैसे ही छोड़ दिया, खाया नहीं, तो वहाँ पे कुछ microorganism उसको खाने को ख़राब कर देते हैं और टॉक्सिक बना देते हैं, उसी को फूड पॉइजनिंग कहते हैं। अगर उसको खाना हम लोग खा लेंगे तो। आगे है कि खाने को, फूड को कैसे प्रिजर्व करें, तो इसके बहुत से रहते हैं। जैसे यहाँ पे इन्होंने पहेली bought some mango but she could not eat, इन्होंने कुछ आम खरीदे, उसके बाद जो है खाए नहीं और वो आम जो है सड़ गए। लेकिन ये सोच रही हैं कि मम्मी तो आम खरीद के लाई थी, उसके बाद इन्होंने रखा हुआ है वो किसके फॉर्म में, अचार के फॉर्म में, तो वो क्यों नहीं ख़राब हुआ, तो वो प्रिजर्व किया हुआ है। कुछ प्रिजर्व मेथड हैं, केमिकल मेथड हैं प्रिजर्व करने के। साल्ट और edible oil common are used, salt और जो एडिबल ऑयल रहता है उनको प्रिजर्वेटिव कहा जाता है। और जो है और भी हैं sodium benzoate, benzoate, sodium metabisulphite, ये भी क्या हैं, प्रिजर्वेटिव हैं, जो कि जैम और स्क्वैश में यूज़ किया जाता है प्रिजर्व करने के लिए। अब यहाँ पे ये प्रिजर्व हम कैसे नमक, नमक की सहायता से कैसे अपना खाना मतलब या फूड प्रिजर्व कर सकते हैं, तो पहले तो मीट और जो मछली है इसको प्रिजर्व करने के लिए नमक का इस्तेमाल किया जाता था। अब लेकिन जो है आंवला और मैंगो को जैसे अचार ये सब प्रिजर्व करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दूसरा है शुगर, जैम और जेली में शुगर का इस्तेमाल किया जाता है, मॉइस्चर कंटेंट को रोक कर रखता है, इसलिए वहाँ पे शुगर का इस्तेमाल किया जाता है जैम और जेली में प्रिजर्व। इसमें क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि जैम और जेली किसकी सहायता से प्रिजर्व होता है। ऑप्शन दे देगा आपको साल्ट, शुगर और ऑयल, तो आपको क्या कर टिक करना रहेगा, शुगर। ये आपको लोग ध्यान रखिएगा। प्रिजर्वेशन बाय ऑयल और तेल और विनेगर मतलब सिरका होता है, सिरके की सहायता से कैसे हम स्टोर कर सकते हैं, कर सकते हैं। वेजिटेबल, फ्रूट, फिश, मीट ये सब जो हैं ऑयल और विनेगर की सहायता से स्टोर किया जाता है या प्रिजर्व किया जाता है।
हीट एंड कोल्ड ट्रीटमेंट। अब जैसे कुछ चीज़ें हैं, जैसे हमारा दूध रहता है उसको हम लोग देखिए अच्छा इसमें जैसे उसको अच्छी तरह से गर्म कर दिया जाता है तो वो भी प्रिजर्व हो जाता है। जैसे पॉस्चराइजेशन क्या होती है कि सत्तर डिग्री पे हमारे दूध को उबाला जाता है, पंद्रह से तीस सेकंड जो है उसको उसी टेम्परेचर पे सत्तर डिग्री टेम्परेचर पर रखा जाता है। उसके बाद सडनली उसको ठंडा कर दिया जाता है और पैकेट में स्टोर कर लिया जाता है। इसी को पाश्चराइजेशन कहते हैं। लुइस पाश्चर ने इसकी खोज की थी। जैसे ये हॉट और कोल्ड जो है मेथड है, और हॉट मेथड है ये मतलब कि दूध को हमने गर्म कर लिया तो उसमें बैक्टीरिया जो है गर्म करने से मर गए हैं। सत्तर डिग्री हमने हीट किया तो सत्तर डिग्री पे ऑलमोस्ट सभी बैक्टीरिया जो इसमें microorganism रहते हैं वो ख़त्म हो गए। उसके बाद सडनली इसको स्टोर कर लिया गया। एयर का, एयर से कांटेक्ट हमारा कम हो गया ना पैकेट पैक होने के बाद, इसीलिए ये प्रिजर्व रहता है। ज़्यादा देर ये भी प्रिजर्व खैर नहीं रहता है। अब इसी को लुई लुइस पाश्चर ने विकसित किया था, इसको इसीलिए पाश्चराइजेशन कहते हैं। और ठंडा मेथड क्या है? ठंडा जैसे कि इन द सेंस कि इसको हम लोग जैसे खाने को फ्रिज में स्टोर कर लेंगे तो वो ठंडा मेथड हो, हॉट मेथड में गर्म करना हो गया और ठंडे में फ्रिज में डाल देंगे तो वो हमारा जो है ठंडा मेथड हो गया। अब इसको कुछ लोग पैक भी करते हैं और अच्छे एयर टाइट पैक कर देते हैं तो वो उसमें भी एयर में मॉइस्चर रहता है, इस वजह से ख़राब होता है। तो मॉइस्चर अगर अच्छे से पैक रहेगा, मॉइस्चर अंदर नहीं जाएगा तो हमारा जो है वो खाना या जो भी फ्रूट वेजिटेबल है वो प्रिजर्व रहेगा। आगे है नाइट्रोजन फिक्सेशन। जैसे मैंने आपको पहली वीडियो में बताया था कि राइजोबियम एक नाम का एक बैक्टीरिया जो है ज़मीन भूमि क्या सॉइल में पाया जाता है, जो क्या करता है नाइट्रोजन को फिक्स करता है। जैसा कि हम जानते हैं कि नाइट्रोजन हमारे वातावरण में रहती है, उसको प्लांट जो है डायरेक्ट नहीं लेते। पहले नाइट्रोजन ये राइबोजियम नामक बैक्टीरिया एटमॉस्फेयर से लेगा, उसको फिक्स कर देगा और ये यूसेबल बना देगा मिट्टी के लिए। तो यूसेबल बन जाएगी तो प्लांट जो है अपना नाइट्रोजन मिट्टी से ग्रहण कर लेगा। आशा करता हूँ ये समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे यही दिखाया गया है फिगर कि राइबोजियम नामक बैक्टीरिया जो है मिट्टी के अंदर रहेगा, वो नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर से ग्रहण करेगा, उसके बाद जो है ग्रहण करने के बाद ये प्लांट के लिए यूसेबल बना देगा, तो प्लांट जो है नाइट्रोजन वहाँ से गेन कर लेगा। इसी को इसमें बताया गया है। आगे है नाइट्रोजन साइकिल, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। जैसे इसमें पहले पहला देखिए, ये जो एरो बना है नाइट्रोजन, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन, या ये क्या हो रहा है, फिक्स हो रही है बैक्टीरिया। उसके बाद बैक्टीरिया क्या कर रहा है, bacteria in turn fix nitrogen, ये नाइट्रोजस कंपाउंड में बदल रही है। उसके बाद नाइट्रोजन सॉइल में बदल गई है, कंपाउंड ऑफ नाइट्रोजन सॉइल में घुल मिल गए हैं बैक्टीरिया। उसके बाद bacteria turn compound of nitrogen into gaseous nitrogen. जो बैक्टीरिया हैं, जैसे कुछ पौधे सड़ जाते हैं तो वहाँ से भी नाइट्रोजन निकलती है, तो उसको फिर एटमॉस्फेयर में रिलीज़ कर देते हैं। अब यूज़ कैसे होता है इसका ये देख लीजिए। अब दूसरा देखिए, यहाँ पे नाइट्रोजन इन्होंने लिया एटमॉस्फेयर से, उसके बाद लाइटनिंग, उसके बाद नाइट्रोजन कंपाउंड सॉइल में है, पौधे के द्वारा ग्रहण किया गया, उसके बाद एनिमल ने उसको खाया, उसके बाद फिर जो है इन्होंने एक्सक्रीट कर दिया और डेथ हो गई, तो ये डिकम्पोज हो जाएगा फिर, और फिर जो है नाइट्रोजन जो है वह एटमॉस्फेयर में चली जाएगी। यही इसमें बताया गया है कि जैसे पहला आप सीधा ये समझ लीजिए, नाइट्रोजन उपस्थित है एटमॉस्फेयर में, उसको बैक्टीरिया ने बदल दिया, compound of nitrogen in the soil ये बदला गया है, उसके बाद प्लांट के द्वारा ग्रहण किया, उसके बाद एनिमल ने खाया उसको जो प्लांट को है, उसके बाद नाइट्रोजन वे वेस्ट निकाला और जो है डेथ हो गई, तो वो microorganism की सहायता डिकम्पोज हो जाएगा, उसमें से भी कुछ जो है नाइट्रोजन निकलेगी और वो एटमॉस्फेयर में चली जाएगी। यही इसमें था। अब आगे हम लोग कीवर्ड जो है डिस्कस कर लेते हैं। डिस्कस हम लोग कीवर्ड जो मैंने आपको बताए हैं वो कीवर्ड ही हैं। वीडियो देखने के जो मैंने आपका रिवीजन करवाया था वो कीवर्ड ही हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।